हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आपका हमारे चैनल success manch में। आज मैं एक बार फिर आपके सामने R O A R O mains का हिंदी का ये लेकर आई हूँ पेपर, जिसमें हम लोगों ने किया था। पहले एक लेक्चर हो चुका है जिसमें डॉक्टर अलका ने आपको बताया था कि शीर्षक लिखने से पहले, सारलेखन लिखने से पहले और व्याख्या करने से पहले क्या क्या चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए और पैसेज को कैसे पढ़ के उसका शीर्षक कैसे डिसाइड करें, कैसे सारलेखन लिखें और व्याख्या उसकी कैसे करें। तो वो हमने डिटेल में पढ़ा था कि किस किस सावधानियों को हमें ध्यान में रखना चाहिए जिससे हमें अधिक से अधिक अंक मिल सकते हैं। आज हम जो टॉपिक करने जा रहे हैं वो है इसमें कि एग्जाम्पल देखते हैं कि शीर्षक कैसे लिख सकते हैं, क्या क्या कोई एक अगर हमें पैसेज दिया हो तो उसके शीर्षक क्या हो सकता है, उसका सार लेखन लिखते हैं तो कितने वर्ड्स में आना चाहिए और उसको लिखते कैसे हैं, कैसे हम लोग त्याग विधि और परिवर्तन विधि का प्रयोग करते हैं और व्याख्या किसी अंडरलाइन जो भी हमारे पास लाइन दी हुई है उसकी व्याख्या हम लोग कैसे करते हैं। तो आज हम पहला इसका एग्जाम्पल दे, देखेंगे। तो जो व्यूवर्स हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए। आप लोग बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा क्योंकि उसी के थ्रू आपको हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन प्राप्त होगी। तो हिंदी की तैयारी मैंने आपसे जैसे पहले ही कहा था, मैं जल्द से जल्द कोशिश कर रही हूँ और आपके पास अच्छा से अच्छा एग्जाम्पल आ सके जिससे आप लोग बेसिक नॉलेज बना पाएँ कि हम लोग हिंदी में कैसे शीर्षक लिखें, सारलेखन करें और व्याख्या करें। और इसमें एक चीज़ और बता दूं कि सिर्फ देखने से नहीं आएगा, देखने से आपको ये समझ में आएगा कि हमें लिखना किस तरीके से है, लेकिन आप लोग जितनी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे तो उतनी ज़्यादा आप लोगों में हैबिट आएगी कि हम शीर्षक कैसे लिख सकते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। ये देखिए, थोड़ा सा तिरछा ज़रूर होगा लेकिन मैं आपको पढ़ के सुना देती हूँ कि ये गद्यांश दिया हुआ है। गद्यांश जो हमारा प्रॉपर ये दिया हुआ है इससे बड़ा भी आता है, आर ओ आर ओ में इतना ही नहीं आता। वो मैंने सिर्फ एक एग्जाम्पल के लिए आपको लिया है कि आप इस टाइप से कर सकते हैं। तो जैसे कि इसमें लिखा हुआ है, रामचरितमानस के उत्तरकांड में गरुड़ ने काकभुसुंडी से सात प्रश्न पूछे हैं। वे प्रश्न मानवीय अस्तित्व के बुनियादी प्रश्न हैं। तो आप लोगों को जो इसमें सबसे पहले आप शीर्षक डिसाइड करेंगे, तो आप लोगों को जो जो मेन मेन पॉइंट लग रहा है उसको साथ में अंडरलाइन करते हुए चलिए। जैसे कि लग रहा है कि रामचरित के मानस के उत्तरकांड से ये पूरी हमें पंक्तियां ली गई हैं। पहले तो एक बार आप थॉरली पढ़ लीजिए कि क्या कहा गया है, फिर उसके बाद अंडरलाइन शुरू कीजिएगा।
आगे हम लोग एक बार पढ़ लेते हैं। ये प्रश्न मानवीय अस्तित्व के बुनियादी प्रश्न हैं और उनके उत्तर भी उतने ही अर्थवान, जितने संक्षिप्त प्रश्न उतने ही सारगर्भित उत्तर। जैसे तुलसीदास अपने जीवन भर के अनुभवों का निचोड़ दे रहे हों। गरुड़ का एक प्रश्न है, बड़ दुख कवन कवन सुख भारी, अर्थात सबसे बड़ा दुख और सबसे बड़ा सुख क्या है। काकभुसुंडी एक ही चौपाई में इसका उत्तर जो देते हैं वे तुलसीदास जैसा बड़ा कवि ही लिख सकता है। वे कहते हैं, नहीं दरिद्र सम दुख जग माही, संत मिलन सम सुख जग नाही। अर्थात दारिद्र्य के समान कोई दुख नहीं और संत मिलन के समान कोई सुख नहीं है। विचार करें कि यदि दारिद्र्य सबसे बड़ा दुख है तो उसका उल्टा अर्थात आर्थिक संपन्नता को सबसे बड़ा सुख कहना चाहिए, मगर तुलसीदास ऐसा नहीं कहते। ये आपने पूरा एक बार पढ़ लिया, आपको समझ में आ गया है कि इसमें उत्तरकांड में जो रामचरितमानस में दिया हुआ है, गरुड़ ने काकभुसुंडी से सात प्रश्न पूछे हैं, जो आप थॉरली दिमाग में इस पैसेज को रिवाइज करिए। ये प्रश्न जो है वो मानवीय अस्तित्व के प्रश्न हैं, जिसका उत्तर तुलसीदास ने अपने अनुभवों से दिया, क्योंकि लिखी तो रामचरितमानस तुलसीदास ने है ना, तो जो भी कुछ लिखा गया है उन्होंने अपनी सोच से लिखा हुआ है। क्वेश्चन क्या है इसमें, एक ही क्वेश्चन, जैसे सात प्रश्न लिखे हैं लेकिन क्वेश्चन सिर्फ एक ही पूछा है इस पैसेज में, बड़ दुख कवन कवन सुख भारी। तो आप ये ये वर्ड्स अंडरलाइन कर सकते हैं जो आपको इम्पोर्टेंट लग रहे हैं, जैसे कि तुलसीदास जीवन भर के अनुभव का निचोड़ दे रहे हैं, गरुड़ ने सात प्रश्न पूछे, प्रश्न थे मानवीय अस्तित्व के बुनियादी प्रश्न, इस टाइप से। इसका उत्तर तो क्वेश्चन ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, उत्तर तो है ही है इम्पोर्टेंट, लेकिन जब हम शीर्षक के ऊपर ध्यान देते हैं तो शीर्षक में ज़्यादातर क्वेश्चन मार्क वाले क्वेश्चन होते हैं, तो ऐसा हम लोग लिख सकते हैं। तो इस टाइप से आपने काफ़ी चीज़ें इसमें नोट कर ली होंगी कि जो आपको इम्पोर्टेंट लग रही होंगी। आगे हम देखेंगे कि सारांश में हम कैसे अंडरलाइन करेंगे और क्या क्या चीज़ें छांटेंगे। तो चलिए हम शीर्षक पे चलते हैं। तो मैंने इसके लिए शीर्षक जो दिए हैं, मैंने चार शीर्षक आप लोगों को दिए हैं, उनमें से आप कोई भी एक शीर्षक इसमें दे सकते हैं। चारों ही बस वो एग्जामिनर के पॉइंट ऑफ व्यू पे डिपेंड करता है कि वो आपका कौन सा शीर्षक चूज़ करता है, क्योंकि जितने एस्पिरेंट्स एग्ज़ाम देंगे सबका शीर्षक सेम नहीं होने वाला, सबका शीर्षक डिफरेंट होता है। किसी में वर्ड्स का डिफरेंस हो जाता है, किसी में कुछ, लेकिन शीर्षक सबका डिफरेंट होता है। तो इसका कोई एक जैसे कि एक पर्टिकुलर नहीं है कि शीर्षक यही देना है, ऐसा कुछ नहीं होता है। वो एग्जामिनर के पॉइंट ऑफ व्यू से उसके माइंड सेट पे डिपेंड करता है कि वो क्या आंसर देते। हाँ, एक आध आइडियल ज़रूर होते हैं, आप बिल्कुल भी पैसेज से भटक के शीर्षक नहीं दे सकते हैं। जो पैसेज में दिया हुआ है उसी को ध्यान में रख के आप शीर्षक देंगे, जैसा कि डॉक्टर अलका ने लास्ट वीडियो में आप लोगों को बताया था। तो चलिए हम लोग इसमें एक शीर्षक दे सकते हैं कि मानव अस्तित्व के बुनियादी प्रश्न। जैसे कि इस पैसेज में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर क्वेश्चन किया गया, बाकी जे छह जो क्वेश्चन और होंगे वो भी इसी से रिलेटेड होंगे, इसीलिए हम इसका शीर्षक ये भी दे सकते थे कि मानव अस्तित्व के बुनियादी प्रश्न। नेक्स्ट, गरुड़ के सात प्रश्न, क्योंकि यहाँ दिया हुआ है कि रामचरितमानस के उत्तरकांड में गरुड़ ने काकभुशुंडि से सात प्रश्न पूछे, तो यहाँ पर सात प्रश्न दे सकते हैं या फिर गरुड़ के नॉर्मल प्रश्न भी आप दे सकते हैं सात, क्योंकि कोई पैसेज में तो एक ही प्रश्न पूछा है, बस यहाँ पर इसकी वजह से मैंने यहाँ सात लिख दिया। आप ये भी लिख सकते हैं गरुड़ के प्रश्न। आगे देखते हैं, थर्ड मैंने यहाँ दिया है बड़ दुख कवन कवन सुख भारी। ये जो हमारा इसमें क्वेश्चन पूछा गया है ये मेन इंपॉर्टेंट है, मुझे बहुत ज़्यादा सूटेबल यही शीर्षक इसमें लगा कि इसमें यही शीर्षक होना चाहिए, क्योंकि पूरे पैसेज की जान यही लाइन है कि बड़ दुख कवन कवन सुख भारी, ये पूरे में ऊपर से लेके नीचे तक यही बताया गया है। लास्ट की इसका आंसर भी यही है, तो आप ये शीर्षक दे सकते हैं इसमें। लास्ट ये भी दे सकते हैं गरुड़ के प्रश्न काकभुसुंडी के उत्तर, यहाँ क आएगा काकभुसुंडी के उत्तर, तो ये वाला शीर्षक भी आप दे सकते हैं, क्योंकि इन्होंने प्रश्न पूछे थे और इन्होंने उत्तर दिए, तो इसके ऊपर भी आप शीर्षक दे सकते हैं। तो आपको ये समझ में आ गया कि मैंने चार ही बताए हैं, और भी बहुत सारे शीर्षक इसमें से निकल सकते हैं जो आप लोग सोच सकते हैं। तो आप लोग अपना दिमाग लगाइए कि और क्या क्या शीर्षक हो सकते हैं इस चौपाई के। और एक लाइन में भी शीर्षक, एक शब्द में भी शीर्षक होता है, ऐसा नहीं कि मैंने पूरी लाइन लिख दी है तो आपको पूरी लाइन, शीर्षक एक शब्द, दो शब्द या एक लाइन भी हो सकती है, लेकिन हाँ उसका प्रॉपर मीनिंग होना चाहिए, प्रॉपर पैसेज से मैच करता हुआ होना चाहिए वो। और ये इम्पॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा। और शीर्षक मैं बताऊँ ज़्यादा से ज़्यादा एग्जामिनर के पॉइंट ऑफ व्यू, उसके माइंडसेट पर ही डिपेंड करता है। तो आप लोग कोशिश करिए, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए। मैं और भी दो चार गद्यांश लेकर आऊँगी जिससे आपको और ज़्यादा प्रैक्टिस हो जाएगी शीर्षक कैसे दे सकते हैं। तो आपको ये समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। हम यहाँ बात करते हैं गद्यांश के संक्षेपण की या सारांश की, कैसे लिखते हैं। तो सारांश मेनली जो होना चाहिए वन थर्ड वर्ड्स में होना चाहिए। जैसे कि मान लीजिए आपको सौ वर्ड्स का दिया हुआ है पूरा गद्यांश, तो सौ वर्ड्स का one third around thirty to forty words में आपको पूरा ये शीर्षक सॉरी संक्षेपण कंप्लीट करना पड़ेगा। तो आप ये चीज़ मान के चलिए जितना भी आपका पास गद्यांश के वर्ड हैं उसका वन थर्ड आपको यहाँ पर संक्षेपण लिखना है। तो आप देखिए, अब हम देखते हैं, मैंने दोनों साथ में दिया है, हम लोग क्या चीज़ इसमें छांटेंगे और क्या चीज़ रखेंगे इसमें दिया हुआ है। और ये चीज़ आइडियल नहीं है, ये संक्षेपण आइडियल नहीं है, आप अपनी मर्जी से भी कर सकते हैं, इससे और भी छोटा हो सकता है। तो बस मैंने ये आप लोगों को समझाने के लिए यहाँ पर दिया हुआ है।
अब इसमें दिया हुआ है, जैसे पहली लाइन है, रामचरित्र के उत्तरकांड में गरुड़ ने काकभुसुंडी से सात प्रश्न पूछे हैं। तो हम यहाँ पर देखिए, यहाँ पहली लाइन उन्होंने लिखी है तुलसीदास तुलसीकृत रामचरितमानस। अब यहाँ पर जैसे ये लाइन है, तुलसी अपने जीवन भर के अनुभव का निचोड़ दे रहे हैं, तो ये लाइन इन्होंने यहाँ पर ऐड कर दी है थोड़ी सी, क्योंकि तुलसीकृत रामचरितमानस जो लिखी है वो तुलसीदास जी ने लिखी है, इसलिए तुलसीदास द्वारा लिखी गई रामचरितमानस इसकी जगह इन्होंने परिवर्तन विधि का यूज़ करके तुलसीकृत रामचरितमानस लिख दिया है यहाँ पर। तो ये बहुत ही दो वर्ड्स में मीन्स आठ वर्ड्स का इन्होंने टू वर्ड्स में कन्वर्ट करके यहाँ पे लिखा हुआ है कि उत्तरकांड में गरुड़ के प्रश्न और काकभुसुंडी के उत्तर वर्णित हैं। तो यहाँ पर गरुड़ के सात प्रश्न भी आप लोग लिख सकते थे, इसमें कोई वो नहीं है। यहाँ पे इन्होंने थोड़ा सा एक वर्ड बचाने के लिए सात प्रश्न नहीं लिखे हैं। तो यहाँ पर जो भी इन्होंने ये पूरी लाइन, ये वाली लाइन और पहली वाली लाइन ये वाली, ये दोनों इन्होंने बिल्कुल मिक्स करके एक ही में डाल दी है यहाँ पर। अब ये प्रश्नोत्तर संक्षिप्त तथा सारगर्भित हैं, साथ ही जीवन के मूलभूत प्रश्न हैं। अब ये देखिए, ये प्रश्न मानवीय अस्तित्व के बुनियादी प्रश्न हैं और उनके उत्तर भी उतने ही अर्थवान, जितने संक्षिप्त प्रश्न उतने सारगर्भित उत्तर। तो ये लाइन इन्होंने पूरी दो लाइनें हैं, इसको सिर्फ एक लाइन में, आधी लाइन में कन्वर्ट करके इन्होंने यहाँ पर दिया हुआ है कि ये प्रश्नोत्तर संक्षिप्त तथा सारगर्भित हैं, पूरा एक ही साथ लिखा है, संक्षिप्त सारगर्भित, ये नहीं दिखा हुआ कि उत्तर अलग और प्रश्न अलग, पूरा एक साथ। और उसके बाद यहाँ पूरी लाइन है मानवीय अस्तित्व के बुनियादी प्रश्न, तो इन्होंने लिखा है यहाँ पर जीवन के मूलभूत प्रश्न। मानवीय अस्तित्व मीन्स जीवन होता है इंसान का, ये परिवर्तन विधि यहाँ पर यूज किया है इन्होंने, और उसके मूलभूत प्रश्न है या बुनियादी प्रश्न भी आप लिख सकते हो यहाँ, मूलभूत की जगह, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो आप यहाँ लिख सकते हैं साथ ही जीवन के बुनियादी प्रश्न हैं। अब ये लोग देखिए डायरेक्ट यहाँ पर प्रश्न पर आ गए हैं, फालतू के इन्होंने यहाँ पर जैसे कि यहाँ गरुड़ का एक प्रश्न है, बड़ दुख कवन कवन सुख भारी, अर्थात सबसे बड़ा दुख कौन सा है, सबसे बड़ा सुख क्या है, ये सब ना लिख के इन्होंने सिंपल से ये लिख दिया है। ये वाली चौपाई यहाँ पर त्याग विधि का यूज़ किया गया है कि ये चौपाई इन्होंने यहाँ पर यूज़ नहीं की है। तो यहाँ लिखा इन्होंने, एक प्रश्न में गरुड़ सबसे बड़ा सुख तथा सबसे बड़ा दुख को जानना चाहता है। तो सिंपल से एक लाइन में इन्होंने पूरा यहाँ से लेकर यहाँ तक कंप्लीट कर दिया एक सिंपल सी लाइन में। तो आपको ये समझ में आएगा कि ये जो लाइन है बड़ दुख कवन कवन सुख भारी, ये इन्होंने बिल्कुल डिलीट कर दी है इसमें से। अब डायरेक्ट आप उत्तर दीजिए, बीच में ये सब जो दिया हुआ है ये सब ये सब डिलीट करना है क्योंकि हमें इसको शॉर्ट लिखना है। तो काकभुसुंडी कहते हैं या काकभुसुंडी उत्तर देते हैं, दरिद्र समान कोई दुख नहीं और संत मिलन समान कोई सुख नहीं। ये पूरी लाइन एज it is यहाँ उतार सकते हो आप, क्योंकि आपको ये लाइन बिल्कुल भी लिखनी नहीं है, इग्नोर करनी है, निगलेक्ट करनी है, यहाँ त्याग विधि का यूज़ करना है। इसके बाद लास्ट में जो यहाँ दिया हुआ है कि ये लाइन आपको अपने शब्दों में भी लिख सकते हैं, यदि दरिद्र सबसे बड़ा दुख है तो उसका उल्टा अर्थात आर्थिक संपन्नता को सबसे बड़ा सुख कहना चाहिए, मगर तुलसीदास ऐसा नहीं कहते हैं। तो इसमें आप ऐसे लिख सकते हैं कि तुलसीदास ऐसा नहीं कहते कि अमीरी सबसे बड़ा, आ, जैसे कि आप लिख सकते हो कि गरीबी सबसे बड़ा दुख है तो तुलस अमीरी सबसे बड़ा सुख होना चाहिए, ऐसा तुलसीदास नहीं कहते हैं। यहाँ पर ये भी ये इन्होंने लिखा है, अगर देखा जाए तो अमीरी सबसे बड़ा सुख का कारण भी हो सकता है, मगर तुलसीदास ऐसा नहीं कहते। तो आप लोग ये देख के, दोनों को देख के समझ गए होंगे कि कैसे करना चाहिए संक्षेपण। ये आइडियल संक्षेपण नहीं है, आप अपने हिसाब से भी कर सकते हो, थोड़ा सा अपने शब्दों में लिखोगे आपको और ज़्यादा प्रैक्टिस होगी कि कैसे लिख सकते हैं, और जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आप परफेक्ट लिख पाओगे। सिर्फ पढ़ने से गद्यांश का संक्षेपण, शीर्षक और व्याख्या नहीं आती है, ये बार बार मैं कह रही हूँ, सिर्फ पढ़ने से कुछ नहीं आएगा, उसे पेंसिल कॉपी लेके लिखना पड़ेगा, पेन कॉपी यूज़ करना पड़ेगा आपको इसको अच्छे से करने के लिए। चलिए हम देख लेते हैं भाव पल्लवन मीन्स व्याख्या। जैसे कि यहाँ आप लोग देख सकते हैं दो लाइनें, ये देखिए ये दी हुई है इन्होंने, सबसे बड़ा दुख और सबसे बड़ा सुख क्या है, ये इन्होंने लाइंस अंडरलाइन की हुई है, मतलब कि इसका हमें भावार्थ बताना है, इसका हमें बताना है कि इसका भाव पल्लवन क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए सबसे बड़ा दुख और सबसे बड़ा सुख क्या है, तो इसको आप अपने शब्दों में लिखना, क्योंकि बहुत इजी लाइन है ये, तो बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं है कि सबसे बड़ा दुख और सबसे बड़ा सुख क्या है। यहाँ क्या लिखा हुआ है मैं बता देती हूँ, और इसको पूरा का पूरा आपको अपने शब्दों में लिखना होगा। जीवन के तमाम उतार और चढ़ाव के बाद मनुष्य अपने जीवन में जिस मूल प्रश्न से रूबरू होता है वह सबसे वह है सबसे बड़ा दुख और सबसे बड़ा सुख। यहाँ दुख का अर्थ शारीरिक पीड़ा बल्कि नहीं बल्कि वेदना है, जो कि मनुष्य के जीवन को व्यापक रूप से प्रभावित करता है।
वहीं खुशी का आशय तत्कालिक या क्षणिक खुशी नहीं बल्कि आनंद की स्थिति है, जिस स्थिति में कोई दुख या परेशानी नहीं होती। इन्होंने इस लाइन में आप देख सकते हैं सिर्फ सुख और दुख के बारे में डिस्कस किया हुआ है कि ये होता क्या है, इस क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर नहीं दिया। तो ये चीज़ बिल्कुल ध्यान रखना कि जो लाइन दी हुई है हमें उसी को घुमा फिरा के बार बार बोलना है। लाइनें चेंज होनी चाहिए, शब्द चेंज होने चाहिए, लेकिन वो जो कहा गया है वो वाक्य बिल्कुल नहीं चेंज होना चाहिए। इसके आंसर पे हमें नहीं आना है, सिर्फ क्वेश्चन को ही समझाना है कि इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, क्या कहा गया है। तो इससे आपको समझ में आ चुका होगा कि इसकी व्याख्या कैसे करनी है लाइंस की। एक और इसमें लाइन दी गई थी, यहाँ पर आप देखो, दरिद्र के समान कोई दुख नहीं और संत मिलन के समान कोई सुख नहीं। ये लाइन भी अंडरलाइन की गई है। तो इसकी व्याख्या कैसे करनी है ये देख लेते हैं। दरिद्र के समान कोई दुख नहीं और संत मिलन के समान कोई सुख नहीं। अब ये जो लाइन दी गई है एज it is, इस लाइन की व्याख्या हमें करनी है, ना इसके क्वेश्चन पे जाना है ना और कोई पॉइंट हमें यहाँ पर घुमा फिरा के लाना है, सिर्फ इसी लाइन को हमें एग्जामिनर को समझाना है इसके बारे में क्या कहा गया है। तो जिंदगी के तमाम सवालों से टकराता मनुष्य जब दुख और सुख के उत्तरों को तलाश करता है तो पाता है कि गरीबी, अभाव, वंचना के समान कोई दुख नहीं है, क्योंकि गरीबी अन्य कई दुखों का कारण है। वहीं अगर सुखों की बात करें तो संत जनों, बुद्धिमान लोगों एवं चरित्रवान लोगों के मिलन के सुखों के आगे सभी सुख फीके हैं, क्योंकि संत मिलन होने के बाद व्यक्ति जीवन के तमाम उलझनों को भूलकर आनंद की स्थिति में चला जाता है। तो सिर्फ यही समझाया है इस लाइन में कि दरिद्र के समान कोई दुख नहीं है और संत मिलन के समान कोई सुख नहीं है। इस पूरी जो लाइन का मीनिंग है इन्होंने चार से पांच लाइनों में पूरा इसे समझा दिया है। तो आप लोग देख सकते हैं कि आपको किस टाइप से व्याख्या करनी है, किस टाइप से आपको लाइन का जवाब देना है। तो आपको ये एग्जाम्पल से समझ में आ गया होगा कि आपको कैसे लिखना है। तो मैं बार बार यही चीज़ कह रही हूँ कि सिर्फ प्रैक्टिस कीजिए, बहुत सारे पैसेज आप लिखिए, जैसे कि डॉक्टर अलका ने बताया कि आप लोग आर्टिकल लीजिए, आर्टिकल पूरा लंबा होता है, उसको शॉर्ट लिखने की कोशिश कीजिए तो आपका नोट्स भी तैयार हो जाएंगे और आपको यहाँ पर ये भी समझ में आ जाएगा कि इसकी संक्षेपण या व्याख्या कैसे करते हैं। तो आप संक्षेपण के लिए तो नोट्स बनाइए, ये बहुत बेनिफिशियल रहेगा आप लोगों के लिए। होप आपको आज की मेरी वीडियो समझ में आई होगी। अगर समझ में आई है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, जितने ज़्यादा कमेंट आएंगे मुझे लगेगा कि मेरी जो भी कोशिश है आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा सफल हो रही है। और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। ऐसे ही दो चार उदाहरण मैं और लेकर आऊँगी ताकि आपको बिल्कुल क्लियर हो जाए कि कैसे होता है संक्षेपण, कैसे होता है भाव पल्लवन या फिर व्याख्या, और कैसे हम लोग शीर्षक चूज कर सकते हैं। शीर्षक में कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, बट हाँ पैसे से रिलेटेड ज़रूर होना चाहिए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching my video, thank you very much.